हमारे पास से बहुत सारा कमेंट आया था, आप ये बताएं जिस ज़मीन पर केस चल रहा है उसका सर्वे होगा या नहीं होगा, और होगा तो किन के नाम से होगा। उसके बाद और जो सवाल पूछा जा रहा है कि बहुत सारे ऐसा व्यक्ति हैं जिन्होंने नेट पर अपना जो डुप्लीकेट जमाबंदी कायम कर लिया है, डुप्लीकेट जमाबंदी शो कर रहा है, तो क्या उनका जमाबंदी सर्वे में कैंसिल होगा या नहीं होगा, क्या उन्हीं के नाम से जमाबंदी के आधार पर सर्वे कर दिया जाएगा। सो हम इस वीडियो में सारी जानकारी आपको बताने वाले हैं, स्टेप बाय स्टेप हम आपको आ, समझाने वाले हैं। सो आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। देखिए अभी हम आपको जो बताने वाले हैं थोड़ा सा आपको ध्यान से समझना है। मान लीजिए खतियान जिसका है उसका नाम ए है, यानी कि आप अपने ही हिसाब से समझ लीजिए उनका नाम जो भी होगा आप आ, आप किसी एक कॉपी पे यानी कि लिख लीजिए। हम आपको यहाँ से आ, एक तरीका से समझाना चाहते हैं जो आप बात के समझ सके। तो मान लीजिए जिनका नाम है खतियान है उनका ए है, और यहाँ पर अब हम समझते हैं हमने दो कॉलम बना रखा है। इसी ज़मीन को किसी ने 1970 में ज़मीन का रजिस्ट्री करा ली, यानी कि जिनके नाम से खतियान है उन्हीं का उन्हीं से आ, किसी ने 1970 में ही ज़मीन का रजिस्ट्री करा ली। लेकिन मान लीजिए और यहाँ पर अब हम समझने वाली बात है कि उसी ज़मीन का और उसी यानी कि उसी जिनके नाम से खतियान है तो उसी से अब उसी ज़मीन को इन्होंने एक और जो सेकेंड व्यक्ति यानी कि दूसरा व्यक्ति तो क्या किया है कि उन्होंने अब 2024 में करा ली। तो यहाँ पर किन का होगा और किन के नाम से सर्वे बनेगा, यहाँ पर समझते हैं। देखिए यहाँ पर जिन्होंने 1970 में कराई थी तो उनका म्यूटेशन नहीं हुआ था, यानी कि ज़मीन का जो कहते हैं dakhil kharij नहीं किया गया था, यानी कि उन्होंने ऑनलाइन म्यूटेशन के लिए लगाया ही नहीं, या ऑफलाइन या ऑनलाइन कोई भी उन्होंने कराया ही नहीं। सिर्फ इनका ज़मीन का दखल कब्जा है, जिन्होंने 1970 में लिया था उनका सिर्फ दखल कब्जा है, इसके अलावा और उनके पास से आ, कोई भी म्यूटेशन का पेपर नहीं है। जिन्होंने 2024 में उसी ज़मीन को उसी आदमी से लिया है उनका ज़मीन का dakhil kharij भी हो गया है।
तो क्या उनके नाम से सर्वे होगा? और इनका जो है ज़मीन दखल कब्जा नहीं है। ज़मीन दखल कब्जा जो 1970 में लिए थे उन्हीं के पास से दखल कब्जा है, क्योंकि जिन्होंने ज़मीन को पहले लिया था उन्हीं को दखल कब्जा होगा ही होगा, ये तो है। तो अब किसके नाम से सर्वे बनेगा ये हम आ, समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पर पहला पॉइंट समझते हैं, जिसने अपने जिससे आपने ज़मीन लिया, पहला बात कि आपके पक्ष में होना चाहिए सर्वे के टाइम में। और मान लीजिए अगर आपके पक्ष में नहीं होता है तो किसी के पक्ष में नहीं होना चाहिए। यानी कि आपने अगर 1970 में लिया है तो आपके पक्ष में अगर ये है तो ठीक है, अगर नहीं है तो फिर उनके पक्ष में भी नहीं होना चाहिए जो 2024 में लिया है। और अब हम सेकेंड बात समझते हैं, जमीन दखल कब्जा भी आपका होना चाहिए। यानी कि आपने जब 1970 में लिया था तो म्यूटेशन नहीं कराया फिर भी कोई बात नहीं, लेकिन जमीन दखल कब्जा भी आप ही का होना चाहिए। सेकेंड बात, अब यहाँ पर हम थर्ड बात समझते हैं। आपके पास ज़मीन का ओरिजिनल पेपर होना चाहिए, यानी कि ओरिजिनल दस्तावेज जो होता है ओरिजिनल होना ही चाहिए। और चौथा बात यहाँ पर यह भी आता है, जिस मौजा में ज़मीन पड़ता है उस मौजा के लगभग 15 से 20 आदमी आपके पक्ष में होना ही चाहिए, उसके बाद ही आपके नाम से सर्वे बनाया जा सकता है। ये सारी कंडीशन होता है अगर आपका म्यूटेशन नहीं हुआ है उस कंडीशन में, लेकिन फिर भी आपके नाम से सर्वे बनाया जाएगा। जिन्होंने पहले लिया था 1970 में उन्हीं के नाम से बनेगा, लेकिन इस सारे कंडीशन को आपको फुलफिल करना ही होगा। चलिए अब अगला स्टेप हम समझ लेते हैं। उसके बाद आपके नाम से सर्वे कर दिया जाएगा। एक और कंडीशन है, छोटा सा एक और कंडीशन है कि मान लीजिए जिनसे आप ज़मीन लिए थे, यानी कि जिनका खतियान था, अगर आपके पक्ष में नहीं है तो क्या होगा? गांव वाला भी आपके पक्ष में कोई सहमति देने के लिए तैयार नहीं है, ज़मीन भी दखल कब्जा में नहीं है, और डीसीएलआर के पास या सिविल कोर्ट में केस चल रहा है, फिर आपके नाम से सर्वे बिल्कुल भी नहीं हो सकता। ये सारे जो हमने आपको कंडीशन बताया, तो ऐसा अगर होता है फिर आपका केवाला अगर पहले का है यानी कि 1970 का, सेकंड में जो करवाया उनका 2024 का, फिर भी आपके नाम से सर्वे नहीं होगा। अब हम समझते हैं कि किन के नाम से होगा। तो यहाँ पर भी दो कंडीशन है। कंडीशन वन, अगर जिनका खतियान है अगर वो तैयार होता है, अगर चढ़ाई करते हैं ज़मीन पर, तो फिर उन्हीं के नाम से दोबारा फिर सर्वे बनाया जाएगा। और अगर वो कुछ नहीं बोलते हैं, फिर जो 2024 में केवाला करवाया था तो उनके नाम से अब जो है सर्वे बना दिया जाएगा। तो फिर आपके नाम से होगा या नहीं जो 1970 में लिए थे। देखिए, जो सिविल कोर्ट में या डीसीएलआर के पास केस चल रहा है, तो जैसे इसके खिलाफ अगर आपके पक्ष में डिसीजन आता है तो फिर से आपका म्यूटेशन करके उसी आ, क्या कहता है जो उसी खति आ, उसी के नाम से खतियान होगा, उसी में से आ, आपके नाम से म्यूटेशन करके जो है आपका ज़मीन म्यूटेशन कर दिया जाएगा। और मान लीजिए दखल कब्जा आपका है लेकिन और पेपर कुछ भी नहीं है, यानी कि आपके पास अगर दस्तावेज भी नहीं है, जल गया, कुछ भी हो गया, यानी कि कह दीजिए कि भूला गया, जल गया, जो भी हो, अगर है ही नहीं, उस कंडीशन में क्या होगा? देखिए है या नहीं उससे मैटर नहीं करता है। अगर उस ज़मीन पर कोई नहीं आता है पेपर लेके, उस कंडीशन में सिर्फ आपके नाम से दखल कब्जा बनाया जाएगा। उस ज़मीन का जो है खाता उन्हीं के नाम से खुलेगा जिनके नाम से पहले ज़मीन था, और जिनके नाम से पहले खतियान था उन्हीं के नाम से खुलेगा, और दखल कब्जा आपके नाम से प्रॉपर बना दिया जाएगा। अब यहाँ पर हम समझते हैं जिनका गलत जमाबंदी बना दिया गया हो उसका जमाबंदी कैंसिल होगा या नहीं होगा। देखिए आपको ये कहने की आवश्यकता नहीं है, ये जमाबंदी कैंसिल ज़रूर होगा, लेकिन सबके लिए प्रोसेस है, आपको पता होता है कि आ, उस जमाबंदी को आपको गलत साबित भी तो करना होगा कि गलत है। मान लीजिए ऐसे आप आ, कह दिए कि नहीं उनका जो जमाबंदी है गलत है, तो सिर्फ कहने से तो आ, हो नहीं सकता है, इसीलिए आपको साबित करना होगा कि उन्होंने जो जमाबंदी बनवाया है तो उनका जमाबंदी गलत है और आपने जो जमाबंदी बनाया है आपका सही है।
ये बात आपको साबित करना होगा। आप कर्मचारी के पास साबित कीजिए तो, या जो सर्वेयर आएगा उनके पास कीजिए तो, या आप जा करके DCLR के पास कीजिए तो, जहाँ भी आप करना चाहते हैं, लेकिन साबित करना होगा। उसके बाद ही आपके सॉरी उसका जमाबंदी कैंसिल किया जाएगा। और इससे पहले जब सर्वे हुआ था 1960 में, तो 1970 तक लगभग चल चला था। उसमें बहुत सारा गलतियाँ हुई थी, जैसे खतियान जो है उसमें बहुत सारा गलतियाँ हुई थी। किसी के नाम से कोई भी खतियान बन गया था, उसमें बहुत सारा गलती हुई थी, जिसका अभी तक सिविल कोर्ट में DCLR के पास केस चल रहा है। तो क्या उस खतियान को अब क्या होगा और जो केस चल रहा है उसका क्या होगा? देखिए, जब तक के लिए इसका डिसीजन नहीं आ जाता है तब तक ले फिर से जिनके नाम से खतियान होगा उन्हीं के नाम से बनाया जाएगा सर्वे। सो मैंने आपको लगभग सारी जानकारी बता दी है सर्वे से रिलेटेड। सो आपको वीडियो पसंद आई हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।